आयुरुएद भारतिय जड़ी बूटियों का महाकावे जिसमें आपके स्वास्त्य और वेलनेस के लिए अंगिनत उप्चार और आउशदियों के रहस्य है इसी आयुरुएदिक धरोहर में एक महतुपुर्ण आउशदि है जिसका नाम है त्रिपला त्रिपला संस्कृत में त्री और फल का मेल जिसका अरत होता है कि तीन फलों का मिश्रत त्रिपला के फाइदे भारत के राजा और रिश्यों के द्वारा प्राचिन काल से उप्योग की जाते आ रहे है और आज भी लोग इसका आयरुवेदी गुनों का लाब उठा रहे है त्रिपला के चूर्ण के फाइदोई पाचन को सोधारना, वजन कम करना, मुह के रोगों को दूर करना, चिकित्सिय समस्याओं का इलाज करना, शारिरिक और वांसिक स्वास्त को बहतर बनाना यह एक शक्तिशाली आउशदी है, जो आयरुवेद में एक महतोपूर्ण स्थान रखती है, और भारतिये जड़ी भूटियों के खजाने में से एक त्रिफला चूर्ण के फाइदे त्रिफला चूर्ण एक प्राचिन आयरुवेदिक अउशद है, भारतिये सब्जी वालों की दुकानों और आयरुवेदिक दवाईयों के दुकानों में हमें आसानी से मिल जाता है, त्रिफला चूर्ण जिसे विभिन रूपों में लिया जा सकता है, स्वास्त को कई तरोक से सुधार कर सकता है इसके अगर फाइदों की बात करें तो पाचन में सुधार करता है त्रिफला चूर्ण पाचन को सुधारने में पाइदेमन होता है इसमें हरित की नाम गटक होता है जो पाचन प्रक्रिया को स्वस्त रखने में मदद करता है यह खाने के बाद अपच और दुरुष्टी में सुधा, त्रिफला चुर्ण आकों की सेहत के लिए भी फायदेमन होता है। इसमें विटेमिन C और एंटी एक्सेडन होते हैं जो दुरुष्टी को सुधार सकते हैं। इसके आलावा है गलुकोमा और कैटलेक्ट की तरह अन्याकों की बिमारियों के खिला सुधा, भी रक्षा कर सकता है। ट्रि प्रला चुर्ण का सेवन जो है गठिया और सुजन में राधत दे सकता है। ट्रि प्रCl DM जोडों की सेहत केहन चाहिता हैं । وتango करने में मदद कर सकतें। अर्दंब को कम करते हैं। त्रिफला चुर्ण का द्रृष्टी की सेज़त के लिए पायदय में होता है यह मशूडों को मशूदी प्रत्यूदा करता है और मसूडों से सम्मंद समस्या को दूर कर सकता है इसके अलावा यह मुन के केड़ों के खिला भी लड़ता और मुsisत को बनाये रखने में मदद कर सकता है त्रिफला चूर्ण का सेवन करने से रोग प्रति रोध एक्षम्ता जो है वह बढ़ती है त्रिफला चूर्ण का सेवन करना आपके इम्यून सिस्टेम को मजबूती प्रदान करता है इसमें विटेमिन प्रइशन को सुधरने में मदद करता है और वसा मेंटेन करने में मदद करता है इसके अलावा यह कुण की शुगर के श्तर को नियंट्रित करने में मदद कर सकता है जिससे मोटापे के जोखिल को कम किया जा सकता है मूत्र संबंदी जो बीमारिया होती है उसमें भी त्रिपला का चुर्ण इस्तिमाल कर सकते हैं त्रिफला चुर्ण के सेवन से मुत्र सम्मादी समस्याओं के इलाज के लिए भी फाइदेमन्द हो सकता है वह यूरिन इंपेक्शन, किड्नी स्टोन और मुत्रवाहिनी सम्मादी समस्याओं को दूर करने में मदद कर सकता है इसके अलावा यह मूत्र समस्याओं की रोखा में मदद कर सकता है और मूत्र के संचलन में भी मदद कर सकता है या सुधार कर सकता है चुर्ण जो है मानसिक स्वास्त को बहतर बनाता है त्रिपला चुर्ण का स्टेवन मानसिक स्वास्त को भी सुधार सकता है यह स्ट्रेस को क और मानसिक तनाव को दूर करने में मदद कर सकता है इसके आलावा मस्तिष्झ को सुधारने और मानसिक वहतर बनाने में मदद कर सकता है जिससे आपका त्रिफला चूर्ण के फाइद है अब बात करेंगे फाइदों की तो पाचन और कब्स को दूर करने में यह साहियक होता है त्रिफला आतों के स्वास्त के लिए बेहदी मैथोबूर नहीं इसमें विविन्न घटक होते हैं जैसे की हरित की विवित की और आवना जो पाचन को सुधारने और कब्स को दूर करने में मदद करते हैं त्रिफला आतों के सफाई को बढ़ावा देता है जिससे आपको पाचन सिस्टम को स्वस्त रखने में मदद मिलती है और आप आहर को अच्छी तरह से बचा सकते नेक्स्ट आंग बात करेंगे कि त्रिफला चूरुन का सेवन जो है वो शांति और मनुबल में सुधार करता है त्रिफला मानसिक स्वस्त के लिए भी फाइदेमन्द हो सकता है यह तनाव को कम करने में मदद करता है और मानसिक शांति को बनाय रखने में भी मदद कर सकता ह इसके अलावा हिए मस्तिष्प को सुधार नहीं में मदद कर aşkuda जिसके आपको मन शांत होता है और मनोबल मस्बुत रहता है त्रिफल अकान। सेवन से ध्यान और योग की प्रैक्टिस के साथ मालसिक स्वास्थ को सुधारने ही मदद कर सकते हैं जो है रुदय और रख्तदाप की जो सेहत है उसको ठीक रख सकता है त्रिपला चुर्ण रुदय के स्वास्थ के लिए भी पाइदेमन हो सकता है इसमें विटेमिन सी और अन्य पूशकत दोगते जो रुदय के लिए पाइदेमन होते यह रख्तदाप को नियंत्रिक करने में मदद करता है और रुदय समंदी समस्याओं को दूर कर सकता है त्रिपला चुर्ण का नियमे सेवन करने से रुदय के लिए शुक्रता को बड़ावा देता है और रख्तदाप को नियंत्रिक करने में यह को मदद में नेक्स्ट आंग बात करेंगे कि त्रिपला एक अजभूत आउशदी है जिसमें पार्चन, मानसिक स्वास्ते और रु त्रिपला बहुत ही पाइदेम्द होता है त्रिपला बालों के स्वास्त के लिए भी पाइदेम्द हो सकता है इसमें विटेमिन सी और एंटे अक्सिडेंट होते हैं जो बालों को मुझबूत ही प्रदान कर सकते और बालों की बीमारियों से लड़ने में भी मदद कर सकता ह और बालों को चमकदार और स्वस्त अपाना सकते हैं नेक्स नाम बात करेंगे कि त्रिफला जो है वजन को नियंत्रित में रखता है त्रिफला चुर्ण मोटापे को कम करने में मदद करता है इसमें विटेमिन सकते हैं विबद की नामक घटभ होता है oψy की कुलीट करने में मदद कर सकता है Springs का फायदा मोटेमिन की नाम घटव होता है जो ब्रत महीं शुगर के स्टर को संतुलित करने में मदद कर सकता है त्रिफला का नियमीद सेवन मदू में है कि प्रबंदन में मदद कर सकता है और इसके द्वारा शुगर के स्थार को नियांत्रित करने में मदद मिल सकते हैं त्रिफला चूर्ण जब आप इस्तिमार करते हुँ तो कुछ सावधानिया और कुछ साइड एफेक्ट्स आपको हमेशा ध्यान में रखने चाहिए तो त्रिफला चूर्ण आयरुवेद में प्रम कोषदी के रूप में प्रसिद्ध है और विबिन स्वास्ते समस्यां के उप बसे सेमस्यां के सेवन की समछांग हो सकता है कि त्रिफला की चुर्ण का सेवन के बाद कुछ लोगें को पेट की समछांग हो सकती है अधिक मात्रा चूरुड सेवन करने से दस्त की समस्या हो सकती है खासतर यदि आपका पाचन सिस्टम सव्वे दन्शील है यदि आप इससे सही से प्रव्यों नहीं करते हैं तो यह आपके आतों को अधिक प्रावावित कर सकता है कुछ लोग त्रिफला चूर्ण के सेवन के बाद आपकों के लाल होना पुचा की खुजली या मुंगे की समस्या जैसे लक्षनों का सामना कर सकते हैं यह आपके शरीर के प्रतिक्रिया का हिस्सा हो सकता है यह आपके शारीरिक स्वास्त के जुड़े कुछ साइड इपेक्ट्स भी हो सकता अब बात करेंगे कि त्रिफला चूर्ण जो है वो किसे नहीं ले खरक वर्ण गर्भा वस्ता में दर्भाती महिला॓ं को खिक्रिपल या डॉक्तर कि आपने डॉक्टर जारी लेना चाहिए क्योंकि सघ्र से प्रभावित हो सकता है इसले आपको डॉक्टर से कंसेंट करना बहुत जरूर हो चूटे बच्चों को ट्रिफला चुर्ण का सेवन करने से पहले डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए खास तर बच्चों के लिए इसकी मात्रा को ध्यान में रखना बहुत ही महत्वपूर्ण हो ज पता है जिसके कारंत्री पला चूर्ण आपकी गोलियों के साथ रियक्शन करना ना पड़े आए होप कि दोस्तों यह वीडियो आपको पसंद आये होगी तो प्लीज वीडियो को लाइक करके चानल को सब्स्क्राइब कर दीजे और अगर आप लोग ऐसे ही पंटेंट को तके लिये जेग